कभी सत्य से विपत नहीं होता और इस सुपकी प्राप्ती हो जाने पर वे इस से बड़ा कोई दूसरे लाव नहीं मानता ऐसी किति को पाकर मनुष्य बड़ी से बड़ी कठनाई में भी विचलिक नहीं होता यह निसंदे भौतिक संसर्ग से उत्पन होने वाले समस्त दुखों से वास्तविक मुट्टी है मनुष्य को चाहिए कि संकल्पता शद्ध के साथ योगा भ्यास में लगे और तक से विचलिक नहूँ उसे चाहिए कि मनो धर्म से उत्पन समस्ते च्छाओं को निरकवाद रूप से त्याग दे और इस प्रकार मन के द्वारा सभी ओर से इंद्रियों को वश्मे करे धीरे धीरे क्रम्शह पूर विश्वास पूर्वक बुद्धी के द्वारा समाधि में इस्थित होना चाहिए और इस प्रकार मन को आत्मा में ही इस्थित करना चाहिए और अन्य कुछ भी नहीं सोचना चाहिए मन अपनी चेंचलता तता अइस्थिता के कारण जहां कहीं भी विच्ण करता हो मनुष्य को चाहिए कि उसे वहां से खीचे और अपने वश में लाए जिस योगी का मन मुझ में इस्थि रहता है वह निश्च ही दिव्य सुप की सर्वोच सिध्धी प्राप्त करता है वह रजोगुन से परे हो जाता है वह परमात्मा के साथ अपनी गुनात्मत एक्ता को समस्ता है और इस प्रकार अपने समस्त विगत कर्मों के फल से निव्रत हो जाता है इस प्रकार योगा भ्यास में निरंतर लगा रहकर आत्म सैयमी योगी समस्त भौतिक कल्मस से मुक्त हो जाता है और भगवान की दिज्वे प्रेम भक्ति में परम सुख प्राप्त करता है वास्तविक योगी समस्त जीवों में मुझको और मुझ में समस्त जीवों को देखता है निसंदे सरूप सिद्व्यक्ती मुझ परमेश्वर को सरवत्र देखता है जो मुझे सरवत्र देखता है और सब कुछ मुझ में देखता है उसके लिए ना तो मैं कभी अद्रश्य होता हूँ और ना वे मेरे लिए दर्श्य होता है जो योगी मुझे तथा परमात्मा को अभिन्न जानते हुए परमात्मा की भक्ति पूर्वक्त सेवा करता है वे हर प्रकार से मुझ में सदै विस्तित रहता है हे अर्जुन वे पूर्ण योगी है जो अपनी तुलना से समस्त प्राणियों की उनके सुखों तता दुखों में वास्तविक समानता का दर्शन करता है अर्जुन ने कहा ये मघसुदन आप में जिस योग पद्यती का संग्षेप में वर्णन किया है वह मेरे लिए अविभारिक तता असानी है क्योंकि मन चंचल तता अइस्थिर है ए क्रश्ण चूंकि मन चंचल, उश रंकल, हठीला था अत्यंत बल्वान है अते मुझे इसे वश में करना वायू को वश में करने से भी अधिक कठिन लगता है भगवान शी कृष्ण ने कहा ये महाबाहु कुंति पुत्र निसंदे चंचल मन को वश्मे करना अत्यंत कठिन है किन्तु उप्युक्त अभ्यास द्वारा तथा विरक्ति द्वारा ऐसा संभव है जिसका मन श्रंकल है उसके लिए आत्म साक्षातकार कठिन कार रह होता है किन्तु जिसका मन संयमित है और जो समचित उपाय करता है उसकी सफलता धू है ऐसा मेरा मत है अर्जुन ने कहा हे कृष्ण उस असफल योगी की गती क्या है जो प्रारम में शद्धा पूर्वक आत्म साक्षातकार के विदी ब्रहन करता है तिन्तु बाद में भौतिकता के कारण उससे विचलित हो जाता है और योग सिध्धि को प्राप्त नहीं कर पाता हे महाबाहु कृष्ण क्या ब्रह्म प्राप्ति के माल्च से घरष्ट ऐसा व्यक्ति आध्यात्मी तथा भौतिक दोनों ही सफलताओं से चुत नहीं होता और छिन भिन बादर की भाती विनष्ट नहीं हो जाता जिसके फलसरूप उसके लिए किसी लोग में कोई स्थान नह ही रहता हे कृष्ण यही मेरा संदे है और मैं आप से इसे पूर्ट्या दूर करने की प्रार्षना कर रहा हूं आपके तरिक्तन्य कोई ऐसा नहीं है जो इस संदे को नश्ट कर सके भगवान ने कहा हे प्रथा पुत्र कल्यान कारें में निरत योगी का न तो इस लोक में औ और न पर लोक में ही विनाश होता है यह मित्र भलाई करने वाला कभी बुराई से पराजित नहीं होता हसफल योगी पवित्रात्माओं के लोकों में अनेक अनेक वर्षों तक धोग करने के बाद या तो सदाचारी पुर्षों के परिवार में या की धनवानों के कुल में अत्वा वे ऐसे योगियों के कुल में जन्म लेता है जो अति बुधिमान है निश्चही इस संसार में ऐसा जन्म दुरलब है एक उरुनंदन ऐसा जन्म पाकर वे अपने पूरु जन्म की दैविक चेतना को पुने प्राप्त करता है और पूर्ण सफर्ता प्राप्त करने के देश्य से वह आगे उन्नती करने का प्रयास करता है। अपने पूरु जन्म की दैवी चेतना से वह ना चाहते हुए भी सुतह योग के नियमों की और आकरशित होता है। ऐसा जिग्यासु योगी शास्त्र के निष्ठानों से परेस्थित होता है। और जब योगी समस्त करमत से शुद्ध होकर सच्चे निष्ठा से आगे प्रगती करने का प्रयास करता है। तो अंत्यतो गत्वा अनेका नेक जन्मों के अभ्यास के पश्चात सिद्धिलाब करके वह परंगंतव्य को राप्त करता है। योगी पुरुष तपस्वी से जानी से पथा सकाम कर्मी से बढ़कर होता है। अतहे अरजुन तुम सभी प्रकार से योगी बनो। और समस्त योगियों में से जो योगी अत्यंत शद्धा पूर्वक मेरे परायान हैं। अपने अंत्यकरण में मेरे विशय में सोचता है और मेरी दिव्य प्रयाभक्ती करता है। वह योग में मुझसे परमंतरंग रूप से युक्त रहता है। और सबों में सरवोच है। यही मेरा मत है। अध्याय साथ भगवत क्यान। श्वी भगवान ने कहा यह प्रथा पुत्र अब सुनो कि तुम किस तरह मेरी भावना से पूर्ण होकर और मन को मुझ में आसक्त करके योगा भ्यास करते हुए मुझे पूर्ण तया संशरहित जान सकते हो रहे। अब मैं तुम से पूर्ण रूप से व्यवारिक तथा दिव्य ज्यान कहूंगा। इसे जान लेने पर तुम्हे जानने के लिए और कुछ विशेश नहीं रहेगा। कई हजार मनुष्य में से कोई एक सिद्धी के लिए प्रयत्मशीर होता है। और इस तरह सिद्धी प्राप्त करने वालों में से विरला ही कोई एक मुझे बास्तम में जान पाता है। प्रत्वी, जल, अगनी, वायू, आकाश, मन, बुध्धी तता अहंका याठ प्रकार से विभक्त मेरी अपरा प्रकृतियां है। हे महाबाहु अर्जुन, इनके तरिक्त मेरी एक अन्य परा शक्ती है, जो उन जीवों से युक्त है, जो इस भौतिक अपरा प्रकृति के साधनों का विदोहन कर रहे है। सारे प्राणियों का उद्गम इन दोनों शक्तियों में है। इस जगत में जो कुछ भी भौतिक तथा आध्यात्मिक है, उसकी उत्पति तथा प्रलय मुझे ही जानो। हे धननजय, मुझसे श्रेष्ट कोई सत्य नहीं है, जिस प्रकार मोती धागे में गुथे रहते हैं, उसी प्रकार सब कुछ मुझ पर ही आश्रित है। हे कुंति पुत्र, मैं जलका स्वाध हूँ, सूरे तता चंद्रमा का प्रकाश हूँ, वैदिक मंत्रों में ओंकार हूँ, आकाश में भनी हूँ, तथा मनुष्य में सामर्थे हूँ, मैं प्रत्वी की आध्य सुगंद और अग्नी की उश्मा हूँ, मैं समस्त जीवों का ज मैं बल्वानों की बुद्धी तथा समस्त तेजस्वी पुरुष्यों का तेज हूँ, मैं बल्वानों का कामनाओं तथा इच्छाओं से रहित बल हूँ, हे भरतुश्रेश्ट अर्जुन, मैं वह काम हूँ, जो धर्म के विरुद्ध नहीं है, तुम जान लो कि मेरी शक्त की द्वारा सारे गुण प्रकट होते हैं, चाहे वे सतो गुण हो, रजो गुण हो या तमो गुण हो, एक प्रकार से मैं सब कुछ हूँ, तिन तु हूँ सुतंत्र, मैं प्रकृति के गुणों के अधिन नहीं हूँ, अपि तुवे मेरे अधिन है, तीन गुणों, सतो, जो तता तमो, के द्वारा मोह गस्त ये सारा संसार, मुझ गुणातीत, तता अविनाशी को नहीं जानता। प्रकृति के तीन गुणों वाली इस मेरी दैवी शक्ती को पार कर पाना कठिन है, किन्तु जो मेरे शर्णागत हो जाते हैं, वे सरलता से इसे पार कर जाते हैं, जो निपट मूर्ख हैं, जो मनुश्यों में अधम हैं, जिनका ग्यान माया द्वारा हर लिया गया है, तता जो असुरों की नास्तिक प्रकृति को धारन करने वाले हैं, ऐसे दुष्ट मेरी शर्ण ग्रहन नहीं करते। ये भरतुशेष्ट, चार प्रकार के पुन्यात्मा मेरी सेवा करते हैं, आर्ट, जिग्यासु, अर्थार्थी, तता ग्यानी, इन में से जो परम ग्यानी हैं, और शुद्ध भक्ती में लगा रहता है, वह सरुश्रेष्ट है, क्योंकि मैं उसे अतिंत प्रिय हूँ और वह मुझे प्रिय है, निसंदे ये सब उदार चेपता व्यक्ती हैं, फिन्तु जो मेरे ग्यान को प्राप्त है, उसे मैं अपने ही समान मानता हूँ, वह मेरी दिव्य सेवा में तत पर रहकर, मुझे सरवोच वदेश्य को निश्चित रूप से प्राप्त करता है, अनेक जन्म जन्मानतर के बाद, जिसे सच्मुच ग्यान होता ह वह मुझे को समस्त कारणों का कारण जानकर मेरी शरण में आता है, ऐसा महात्मा अत्यम्त दुरलव होता है, जिनकी बुद्धी भोती की छाओं द्वारा मारी गई है, वे देवताओं की शरण में जाते हैं, और वे अपने अपने सुभाव के अनुसार, पूजा के विशे शुविदी विधानों का प्तालन करते हैं, मैं प्रतिक जीव के हिदय में परमात्मा सुरूप इस्थित हूँ, जैसे ही कोई किसी देवता की पूजा करने की इच्छा करता है, मैं उसकी शद्धा को इस्थिर करता हूँ, जिससे वहे उसी विशेश देवता की भक्ति कर सक ऐसी शद्धा से समंगृत वह देवता विशेश की पूजा करने का यत्न करता है और अपने इच्छा की पूर्ती करता है किन्तु वास्तविक्ता तो यह है कि ये सारे लाव केवल मेरे द्वारा प्रदुत है अल्प बुद्धि वाले विक्ति देवताओं की पूजा करते हैं और उन्हें प्राप्त होने वाले फल सिमित तथा शनिक होते हैं देवताओं की पूजा करने वाले देवलोग को जाते हैं किन्तु मेरे भक्त अंततह मेरे परमधाम को प्राप्त होते हैं बुद्धी ही मनुश्य मुझको ठीक से न जानने के कारण सोचते हैं कि मैं भगवान कृष्ण पहले मिराकार था और अब मैंने इस स्वरूप को धारण किया है वे अपने अपको जान के कारण मेरी अविनाशी तथा सरवोच प्रकटी को नहीं जान पाते मैं मूर्खों तथा अलपग्यों के लिए कभी भी प्रकट नहीं हूँ उनके लिए तो मैं अपने अंतरंगा शक्ति द्वारा आच्छा दित रहता हूँ हतेवे ये नहीं जान पाते कि मैं अजन्मा तथा अबिनाशी हूँ हे अरजुन श्री भगवान होने के नाते मैं जो कुछ भूत काल में घटित हो चुका है जो वर्तमान में घटित हो रहा है और जो आगे होने वाला है वैसर कुछ जानता हूँ मैं समस्त जीवों को भी जानता हूँ किन्टु मुझे कोई नहीं जानता ये भरतवन्शी, ये शत्र विजेता, समस्त जीव जन्म लेकर इच्छा तता गणा से उत्पन दवन्दों से महोगरस्त होकर महोगो प्राप्त होते हैं जिन मनुश्यों ने पूर्व जन्मों में तथा इस जन्म में पुन्य कर्म किये हैं और जिनके पाप कर्मों का पूर्वत्य उच्छेदन हो चुका हैं वे महों के दवन्दों से मुक्त हो जाते हैं और वे संकल्प पूर्वक मेरी सेवा में पतपर होते हैं जो जरात अफ़ा मत्यू से मुक्ती पाने के लिए यत्मशील रहते हैं, वे बुद्धिमान व्यक्ती मेरी भक्ती की शरण ग्रहन करते हैं, वे वास्तम में द्रम्म हैं, क्योंकि वे दिव्य कर्मों के विशय में पूरी तरह से जानते हैं, जो मुझ परमेश्वर को मेरी पूर्ण चेतना में रहकर, मुझे जगत का, देवताओं का, थता समस्त यग्य विदियों का नियामक जानते हैं, वे अपनी मत्यू के समय भी मुझ भगवान को जान और समझ सकते हैं। अध्याए आठ भगवत प्राप्ति अरजुन ने कहा, हे भगवान, हे पुरुषोतम, ब्रह्म क्या है, आत्मा क्या है, सकाम कर्म क्या है, ये भवती जगत क्या है, तता देवता क्या है, किपा तरके यह सब मुझे बताईए, हे मदसुदन, यग्यकर स्वामी कौन हैं, और वै शरीर में कैसे रहता है, और म्त् कि में लगे रहने वाले आपको कैसे जान पाते हैं। भगवान ने कहा अभिनाशी और दिव्वे जी ब्रह्म कहराता है और उसका नित्य सुभाव अध्यात्म या आत्म कहराता है। जिसमें सूरे तता चंदर जैसे हैं।